Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, जैसे कि आप जानते हो दोस्तों कि हमने 10th standard के लिए फिर से पूरा का पूरा एंटायर सिलेबस कंप्लीट करने के लिए ये डिजिटल बोर्ड के ऊपर नए वीडियोस बना रहा हूं। वैसे आप जानते हो कि यार व्हाइट बोर्ड के ऑलरेडी पूरे के पूरे entire syllabus science 1, science 2, maths 1, maths 2, history, political science, geography, English grammar, हर एक चीज पहले से ही कंप्लीट है, तो आप वहां से भी पढ़ाई कर सकते हो कंटिन्यूअसली। आगे आप पढ़ना चाहते हो तो डेफिनेटली व्हाइट बोर्ड के वीडियोस भी बहुत बेहतरीन है, पूरा का पूरा कंसेप्चुअल नॉलेज हमने क्लियर किया हुआ है। लेकिन दोबारा से जो आपने डिमांड किया था कि सर डिजिटल बोर्ड लाए हो तो वापस से एक बार पढ़ाओ, तो हम पढ़ा रहे हैं, लेकिन ये साइमल्टेनियसली धीरे धीरे लेक्चर बाय लेक्चर आ रहा है। लेकिन आप आगे पढ़ना चाहते हो तो व्हाइट बोर्ड वाले पढ़ सकते हो जाके, पहले से ही वीडियो प्रेजेंट है, इसको धीरे धीरे हम लोग लाएंगे, ठीक है। तो आज हम आ गए हैं लेकिन फिर से आपके सामने डिजिटल बोर्ड के ऊपर फिर से एक बेहतरीन टेंथ स्टैंडर्ड का मैथ्स वन अलजेब्रा का पहला चैप्टर जो हमारा चल रहा था linear equation in two variables, आज लगातार इसका हम लेक्चर नंबर सेवन करने वाले हैं और एक बेहतरीन प्रैक्टिस सेट जिसका नाम है दोस्तों प्रैक्टिस सेट नंबर 1.3, इसको आज हम एंटायरली सॉल्व करने वाले हैं। कुछ एग्जाम्पल्स, दो से तीन एग्जाम्पल होमवर्क भी दूंगा, उसके लिए भी रेडी रहना, क्योंकि देखो आप लोग के लिए मैं एग्जाम्पल छोड़ता हूं जानबूझ के इजी वाले, ताकि यार आप लोग थोड़ा सा उसको खुद से सेल्फ प्रैक्टिस कर पाओ। तो मना मत करना यार, क्योंकि यार मेरा तरीका रहा है पहले से भी, आप व्हाइट बोर्ड वाले वीडियोस भी जाके देखो, उसमें भी मैं लगभग दो से तीन एग्जाम्पल हर प्रैक्टिस में से मैं छोड़ता हूं जानबूझ के, ताकि आप लोग उसको प्रैक्टिस कर पाओ। तो आज भी कुछ सिमिलर एग्जाम्पल जो रहेंगे, जो सेम सेम है और ईजी रहते हैं, वो आपको मैं होमवर्क देने वाला हूं। लेकिन उसके पहले पूरा कॉन्सेप्ट को समझो, प्रैक्टिस सेट को समझो। चलिए शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे आप देखोगे प्रैक्टिस सेट का जो सबसे पहला क्वेश्चन आपको जो नजर आ रहा है यहाँ पे, इसको हम लोग सॉल्व करवाते हैं आपके लिए। क्या बोल रहा है देखो, क्या बोल रहा है, फिलअप्स, मतलब फिल इन द ब्लैंक्स होगा। इसमें बहुत सारे बॉक्सेस बने होते हैं, लेकिन हम डायरेक्ट इसको सॉल्व करवाएंगे। बॉक्सेस बॉक्सेस या तेल लेने। सबसे पहले आप लोग को मुझे पूरा सॉल्व करवाना सिखाना है, क्योंकि आपको अगर सॉल्व करने आता है ना, तो चाहे बॉक्स दिया हो चाहे डैश दिया हो, आप उसको फिलअप कर लोगे अगर आपको टेक्निक पता है सॉल्व करने की। तो ये क्या दिया है, डिटर्मिनेंट, करेक्ट है, दिख रहा है आपको डिटर्मिनेंट दिया हुआ है, ये एक सीधा सीधा डिटर्मिनेंट दिया हुआ है और ये डिटर्मिनेंट को हम लोग को सॉल्व करना है। तो सबसे पहले इसको सॉल्व करेंगे। कैसे सॉल्व करते हैं, इसको सॉल्व करने के लिए हम लोग को क्रॉस मल्टीप्लाई करना होता है। ये इससे मल्टीप्लाई होता है, ये वाला इससे मल्टीप्लाई होता है, ठीक है। तो थ्री मल्टीप्लाई बाय क्या हो जाएगा दोस्तों, फाइव हो जाएगा, बीच में माइनस आ जाता है, और ये टू मल्टीप्लाई बाय फोर हो जाएगा, करेक्ट है, टू मल्टीप्लाई बाय फोर हो जाएगा। इसको सॉल्व कर लेते हैं। थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन माइनस टू फोर ज़ा eight, fifteen minus eight is equal to seven. तो this is our final answer. कितना सिंपल है, है कि नहीं? देखो विद इन मेरे को लगता है दस सेकंड भी नहीं लगे होंगे यार, मतलब मेरे को आपको समझाना है करके दस सेकंड लग रहा है, लेकिन आप लोग जब इसको सॉल्व करोगे तो मुझे लगता है दो या तीन गिनोगे ना, वन टू थ्री, दो सेकंड तीन सेकंड में आपको सॉल्व हो जाएगा। और ये एक मार्क्स के लिए एग्जाम में अगर पूछेगा तो आप बिंदास इसको एक मार्क्स के लिए सॉल्व कर सकते हो और बिंदास बिंदास अच्छे मार्क्स को स्कोर कर सकते हो, ठीक है। समझ में आ गया, क्लियर है, आगे बढ़ जाते हैं। ये तो बहुत ही नॉर्मल सा नल्ला क्वेश्चन है, इतना सिंपल तो एग्जाम में आता भी नहीं है, ठीक है ना। <laughs> तो टेंशन मत लेना, हम लोग चालू करेंगे। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाते हैं। ये हमारा सबसे पहला क्वेश्चन था।
उम्मीद करता हूं कि आपको अच्छा लग रहा होगा। चलो आगे बढ़ जाते हैं। ये हमारा अगला क्वेश्चन आ गया। देखो क्या बोल रहा है, question number two, find the values of. यहाँ पे कुछ डिटर्मिनेंट्स यहाँ पे दिख रहे हैं आपको, इसका वैल्यू निकालना है हम लोग को। देखो अगर आपने इसके पहले का जो लेक्चर था हमारा लेक्चर नंबर सिक्स, उसमें देखा होगा तो पूरा मैंने कॉन्सेप्ट बताया हुआ है कि डिटर्मिनेंट होता क्या है, क्रैमर्स रूल क्या होता है, ये सभी चीज पूरा सॉल्व करके बताया हुआ है। तो अगर आपने नहीं देखा है previous lecture video lecture number six नहीं देखा है इस पर्टिकुलर डिजिटल बोर्ड सेटअप का या फिर व्हाइट बोर्ड का, तो जाके देख लो यार सबसे पहले, क्योंकि इसमें क्रैमर्स रूल क्या होता है और डिटर्मिनेंट क्या होता है उसका बेसिक समझना बहुत जरूरी है, तभी आप इसको सॉल्व कर पाओगे। वैसे यहाँ पे भी डायरेक्ट देखोगे तो समझा दूंगा पूरा अच्छी तरीके से, क्योंकि हर एक टॉपिक को हर एक चीज को मैं बार बार अच्छी तरीके से समझाता हूँ ताकि जो कंसेप्ट है वो आपको क्लियर हो जाए। ऐसा नहीं कि आया फटाफट सॉल्व किया खत्म, चलो ऐसा नहीं है, मैं आपको समझा समझा के यहाँ पे सॉल्व करवाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे अगेन देखते हैं, इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। देखो यहाँ पे क्या बोल रहा है कि एक डिटर्मिनेंट दिया हुआ है, तो हमें पता है इसका वैल्यू निकालना है, मतलब डिटर्मिनेंट का वैल्यू कैसे निकालते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई से। तो माइनस वन फोर से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो minus one multiply by four, बीच में होता है माइनस, ये सेवन मल्टीप्लाई बाय टू हो जाएगा, मतलब seven multiply by two. Minus one multiply by four करोगे तो माइनस फोर होगा, बीच में माइनस है, और ये सेवन मल्टीप्लाई बाय टू होता है फोर्टीन, तो माइनस फोर माइनस फोर्टीन कितना होता है दोस्तों मुझे बताओ, माइनस फोर माइनस फोर्टीन होता है minus eighteen. This is your correct answer. Clear है, समझ में आ गया, बहुत सिंपल है। आगे बढ़ जाए नेक्स्ट, यहाँ पे देखो सेकंड क्वेश्चन, ये भी डिटर्मिनेंट ही है, इसको भी सॉल्व करना है, करेक्ट है। फाइव मल्टीप्लाई बाय जीरो हो जाएगा, ठीक है, बीच में माइनस, ये three multiply by minus seven हो जाएगा, ठीक है। सॉल्व कर लो, five multiply by zero is zero, ये minus three multiply by minus seven is minus twenty one, ठीक है। तो मुझे एक बात बताओ, ये माइनस ये माइनस क्या हो जाएंगे, प्लस हो जाएंगे, ठीक है। तो हमारा आंसर कितना हो जाएगा, प्लस ट्वेंटी वन, मतलब डायरेक्ट ट्वेंटी वन आ गया। समझ में आया, लोग गलती करते हैं, ये माइनस को भूल जाते हैं, लेकिन माइनस माइनस प्लस होता है, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो minus plus minus minus get plus, that is the answer will be twenty one, positive twenty one. Clear है, समझ में आ गया। आगे बढ़ जाते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर जाते हैं। तीसरा क्वेश्चन देखो, अब ये वाले क्वेश्चन एग्जाम में जब पूछते हैं बच्चे लोगों को तो थोड़ा बच्चे डर जाते हैं। क्यों डर जाते हैं? अरे भाई ये फ्रैक्शन वगैरह आ गया यार, मतलब इसको कैसे सॉल्व करें हम लोग, ठीक है ना, फ्रैक्शन वगैरह को हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ना लोग टेंशन में आ जाते हैं, भाई कैसे होगा क्या होगा। कुछ टेंशन की बात नहीं, आपने जैसे नंबर्स को सॉल्व किया क्रॉस मल्टीप्लाई में, वैसे इसको भी सॉल्व करना है। कैसे करना है ध्यान लगाओ। ये सेवन मल्टीप्लाई बाय थ्री है, मतलब सॉरी सेवन बाय थ्री है, मल्टीप्लाई किससे होगा, इससे होगा, तो seven multiply by three divide by multiply by one one by two, बीच में क्या आता है माइनस, फिर ये वाला इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा, यानी कि five by three multiply by किसके साथ होगा, ये थ्री बाय टू के साथ होगा। मल्टीप्लाई कर लो ना यार, क्या आता है, मल्टीप्लाई करने तो आता ही है, ठीक है। तो ऊपर ऊपर मल्टीप्लाई हो जाएगा, seven multiply one is seven, नीचे three multiply by two is six, तो ये हो गया सेवन बाय सिक्स, बीच में माइनस, ये five multiply by three is fifteen, नीचे three multiply by two is six, तो ये देखो सॉल्व हो गया। नीचे नीचे सिक्स है, कॉमन डिनोमिनेटर इज सिक्स, दोनों सेम है ना, तो कॉमन डिनोमिनेटर इज सिक्स, सेवन में से फिफ्टीन माइनस करो, सेवन में से फिफ्टीन तो जाता नहीं है, लेकिन फिफ्टीन में से सेवन जाता है, लेकिन बड़ा कौन है, फिफ्टीन है, तो fifteen minus seven is eight, बड़ा कौन है, फिफ्टीन है, तो माइनस का साइन आएगा, तो माइनस एट बाई सिक्स। इसको और छोटा कर सकते हैं क्या, टू के टेबल में देखो, टू फोर जा एट, टू थ्री जा सिक्स, तो आंसर आएगा हमारा माइनस फोर बाय थ्री। आ गया आंसर, क्लियर है, बहुत सिंपल है, कर सकते हो एग्जाम में। अगर इससे भी भारी वाले, इससे भी थोड़ा हार्ड वाले आ गए ना, तो घबराना मत दोस्तों, बस दिमाग में एक चीज रखना कि भाई डिटर्मिनेंट पूछा है, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देना, खत्म, आंसर आ जाएगा हमारा आंसर। क्लियर है, समझ में आ गया। आगे बढ़ जाते हैं, जो कि हमारा इस प्रैक्टिस सेट का क्वेश्चन नंबर थ्री है। इसमें बहुत सारे क्रैमर्स रूल हम लोग को सॉल्व करना है, ठीक है, सॉल्व करें चलो।
आ जाते टॉपिक पे, क्या है, solve the following by Cramer's rule. मतलब ये जो क्वेश्चंस दिए हुए हैं इसको क्रैमर्स रूल से हमें सॉल्व करना है। क्या होता है क्रैमर्स रूल, दिमाग में रखो, अगर आपको नहीं याद है तो आपको मैं याद दिला दूं सबसे पहले कि क्रैमर्स रूल क्या होता है, ठीक है। क्रैमर्स रूल क्या होता है, सबसे पहले हम लोग क्या निकालते थे, डी निकालते थे, फिर डी एक्स निकालते थे, डी वाई निकालते थे, याद है कि नहीं। उसके बाद एक्स का वैल्यू निकालना है तो डी एक्स बाई डी करते थे, वाई का वैल्यू निकालना है तो डी वाई बाय डी करते थे। ये आप साइड में लिख के रखो चाहिए तो, ये आपको स्टेप पता होना चाहिए कि कैसे कैसे जाना है, याद है कि नहीं। मैंने कंसेप्ट जब पढ़ाया था क्रैमर्स रूल का तो इसी तरीके से आपको सॉल्व करने मैंने लगाया था, ठीक है। उसमें भी दो से तीन एग्जाम्पल आके सॉल्व करवाए थे मैंने, ठीक है, अलग अलग चीज, तो आज भी सॉल्व करेंगे, ठीक है, क्रैमर्स रूल। चलो सबसे पहले क्या करेंगे, डी निकालेंगे, लेकिन डी निकालने के पहले इसको अरेंज तो करना पड़ेगा ना। तो सबसे पहले कभी भी क्वेश्चन कोई पूछता है तो आपको क्रैमर्स रूल में क्या करना है ना, ये एक दूसरे के नीचे लिखना है और प्रॉपर तरीके से अरेंज है कि नहीं, ये three x minus four y is equal to form में है कि नहीं, ये four x plus three y is equal to form में है कि नहीं, आड़ा टेढ़ा तो नहीं है ना, तो उसको अरेंज करो। तो ये बराबर है, इसमें कोई भी चेंजेस करने की जरूरत नहीं, बस एक के नीचे एक लिख दो। क्या लिखोगे, तो three x minus four y is equal to ten, ये पहला, और दूसरा उसके नीचे four x plus three y is equal to five. ये आ गया हमारे दोनों इक्वेशंस, आगे दोनों इक्वेशन एक के नीचे एक। अब आपको डिटर्मिनेंट बनाना है, तो डिटर्मिनेंट बनाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, d will be equal to इस प्रकार से ऐसा डिटर्मिनेंट बनाते हैं। इसमें क्या करना होता है कि ये जो x और y के जो कोएफिशिएंट है वो लिख दो। यहाँ पे थ्री है, लिख दिया थ्री, यहाँ पे फोर है, लिख दिया फोर, यहाँ पे माइनस फोर है, लिख दिया माइनस फोर, यहाँ पे थ्री है, यहाँ पे लिख दिया थ्री। ये बन गया डिटर्मिनेंट। इसको सॉल्व कर लो, हमारा आंसर आ जाएगा। तो d will be equal to बताओ थ्री मल्टीप्लाई बाय थ्री हो जाएगा, बीच में minus, minus four multiply by four हो जाएगा, ठीक है। इसको सॉल्व कर लेते हैं तो डी का वैल्यू हमें मिलेगा थ्री थ्री नाइन होता है, minus minus four multiply by four is minus sixteen, ठीक है। तो नाइन माइनस माइनस सिक्सटीन मतलब d will be equal to nine plus sixteen हो जाएगा, मतलब ट्वेंटी फाइव। तो हमारा डी का वैल्यू आ गया पच्चीस, डी का वैल्यू आ गया ट्वेंटी फाइव। समझ में आ गया, डी का वैल्यू हमें ट्वेंटी फाइव मिल गया। यहां तक तो समझ में आ गया होगा, इसमें कोई परेशानी नहीं। बस हमने क्या किया है, ये जो x के कोएफिशिएंट है, मतलब x के साथ में जो नंबर है, x x वाले को एक साइड रखा, y y वाले को एक साइड रखा। देखो बस समझ में आ गया। अब निकालना है हम लोग को अगला स्टेप, d निकल गया। अब अगला स्टेप क्या है, dx निकालना है। तो dx कैसे निकालते हैं, यहाँ पे आपको याद होगा अगर, तो dx will be equal to determinant का सिंबल आ जाएगा पहले तो। dx कैसे निकालते हैं, तो dx is equal to, मैंने आपको बताया था कि x निकालना है तो ये x के नंबर को क्लोज कर दो हाथ से अपने, या फिर अपने माइंड में रख लो, ठीक है। और ये x को क्लोज कर दिया तो x के जगह पे कुछ तो लिखना पड़ेगा ना, ये ये पहला वाला जो कॉलम रहता है वो x रहता है, दूसरा वाला y होता है, करेक्ट है। तो ये x को आपने बंद कर दिया तो x के जगह पे क्या लिखोगे, तो ये जो इक्वल के बाजू में जो नंबर होते हैं वो लिखना होता है, यानी टेन और फाइव, यानी कि यहाँ पे क्या आ जाएगा टेन, यहाँ पे आ जाएगा फाइव। मतलब x dx निकालना था, इसके लिए x वाले को क्लोज किया और उसके जगह पे टेन और फाइव लिखा, ठीक है। बाकी y वाले तो सेम लिखूंगा, तो y का कितना है माइनस फोर और थ्री, तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस फोर, यहाँ पे आ जाएगा थ्री। इसको सॉल्व कर लेते हैं, हमारा dx का वैल्यू मिल जाएगा ten multiply by three minus minus four multiply by five, ठीक है, समझ में आ रहा है? तो dx का वैल्यू निकालो, तो dx will be equal to ten three होता है thirty minus minus four multiply five is minus twenty, तो थर्टी माइनस माइनस ट्वेंटी मतलब थर्टी प्लस ट्वेंटी हो जाएगा, तो dx का वैल्यू हमें मिल गया फिफ्टी, dx यहां से मिल गया पचास। कितना आसानी से निकाल लिया, है कि नहीं? dx यहां से पचास निकाल लिया। अब हमें क्या निकालना है, dy निकालना है, ठीक है। क्या निकालना है दोस्तों, dy। ध्यान से देखना, स्पेस कम है हमारे पास, वो मैंने लिख दिया साइड में, तो भी देखना ध्यान से, क्योंकि हमारा टारगेट यही रहता है कि हम आपको एक ही पेज के अंदर करवा दें। अब यहाँ पे मैं dy निकालूंगा, तो dy निकालने का जो प्रोसेस होता है दोस्तों, dy निकालने का वो भी हम लोग का सेम होता है कि हम लोग ने यहाँ पे डिटर्मिनेंट बनाया, ठीक है। अब y निकालना है तो y वाले को क्लोज करो, x तो है ही अपनी जगह पे, क्या है x देखो, दिख रहा है आपको, मैं हट जाता हूँ साइड। एक y क्लोज किया तो x का दिख रहा है थ्री और फोर y है, सॉरी x है, तो यहाँ पे थ्री यहाँ पे फोर, x का आ गया, लेकिन हमने y को क्लोज किया था ना, तो जो y को क्लोज किया था तो ये y की जगह पे क्या लिखूंगा, तो अब उसके जगह पे ये लिखूंगा मैं टेन फाइव, टेन फाइव, इसको सॉल्व कर लेते हैं हम लोग। सॉल्व कर लेंगे तो क्या आएगा, तो dy will be equal to three multiply by five minus ten multiply by four. Solve कर लेते हैं, यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे, क्या है dy will be equal to, बताओ मुझे, थ्री फाइव फिफ्टीन माइनस टेन फोर फोर्टी, तो ये हो जाएगा फिफ्टीन माइनस फोर्टी, ठीक है, पंद्रह में से चालीस निकालो माइनस पच्चीस आएगा, तो dy का वैल्यू मिल गया माइनस ट्वेंटी फाइव, ये आ गया dy का वैल्यू। तो जब हमें d निकल गया, dx निकल गया, dy निकल गया, अब क्या निकालना है आपको, अब आपको निकालना है x और y का वैल्यू, और वही तो निकालना होता है क्रैमर्स रूल में, x और y का वैल्यू निकालो, तो x will be equal to, formula क्या है, x is equal to dx by d, ठीक है, x is equal to dx by d। तो क्या होता है dx, dx कितना निकाला है आपने, देखो dx किधर है, ये देखो पचास, d का वैल्यू कितना है ट्वेंटी फाइव, यानी कि ये हो जाएगा फिफ्टी डिवाइड बाय ट्वेंटी फाइव, तो यहाँ पे x का वैल्यू मिल गया आपको, तो x will be equal to पचास अपॉन पच्चीस मतलब टू, तो x का वैल्यू आ गया टू, कितना आसानी से आ गया देखो, सिंपल है कि नहीं, मतलब आप मैं देखो यहाँ पे साइड हट रहा हूं मैं, देखो इसको एक बार, कितना सिंपल है ये एग्जांपल, और ये दो से तीन मार्क्स के लिए एग्जाम में पूछा जाता है क्रैमर्स रूल, और कितनी आसानी से आप इसका आंसर जो है वो निकाल सकते हो, ट्रस्ट मी, ठीक है, क्लियर है दोस्तों। तो उम्मीद कर रहा हूं आपको बहुत मजा आ रहा होगा और आपको ऐसा लग रहा होगा, जो लोग शायद पहली बार आए होंगे इस लेक्चर में तो उनको ऐसा लग रहा होगा कि वाकई में क्रैमर्स रूल इजी है। और मैं आपको बता दूं, ये एक क्वेश्चन क्रैमर्स रूल का एग्जाम में हमेशा पूछा जाता है, खासकर बोर्ड एग्जाम में, तो डेफिनेटली आपको बहुत ज्यादा ईजी लगेगा ये चीज। अब वाई निकालना है तो वाई भी निकाल लो, वाई का फॉर्मूला क्या है, dy by d, dy कितना है हमारे पास, dy है पच्चीस माइनस पच्चीस माइनस ट्वेंटी फाइव, और d कितना है हमारे पास ट्वेंटी फाइव, तो minus twenty five upon twenty five मतलब y is equal to equal to minus one, आ गया आंसर, खत्म। X is equal to two, y is equal to minus one, this is your answer. X and y निकालना होता है ना, साइमल्टेनियस में निकालो चाहे क्रैमर्स में निकालो, निकालना तो x और y है, आपने निकाल लिया कितना आसानी से, कितना इजीली है कि नहीं, समझ में आ गया। आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाते हैं, ठीक है। चलो देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन देखो इस प्रकार है, सेम उसको भी यही करना है, यही करना है, लेकिन सबसे पहले हम लोग को एक चीज देखना होता है, क्या देखना होता है कि ये प्रॉपर तरीके से दिए हुए कि नहीं। तो देखो यहाँ पे दिया हुआ है four x plus three y minus four is equal to zero, यार बहुत गलत दे दिया, माइनस फोर साथ में दे दिया, तो ये माइनस फोर को इक्वल के बाजू में करो, क्योंकि ये इक्वल के इस तरफ सिर्फ एक्स और वाई होना चाहिए और उसके इक्वल के इस तरफ क्या होना चाहिए, राइट हैंड साइड की तरफ क्या होना चाहिए, नंबर होना चाहिए। लेकिन यहाँ पे इक्वल के इस तरफ ही माइनस फोर दे दिया है, मतलब नंबर दे दिया है, तो भाई ऐसा नहीं चलेगा। तो क्या करना पड़ेगा, इसको इसको नॉर्मल करना पड़ेगा। तो नॉर्मल कैसे करेंगे, तो ये फोर एक्स, ये प्लस थ्री वाई और ये माइनस फोर को उधर भेजूंगा इक्वल के पास तो ये हो जाएगा प्लस फोर, यानी कि x plus three y is equal to four. ये बन गया हमारा एक नॉर्मल इक्वेशन पहला वाला। दूसरे वाले को कैसे बनाऊंगा, सिक्स एक्स इक्वल, देखो यार ये तो बहुत बहुत खराब दे दिया है, देखो बहुत खराब दे दिया है, ऐसा लिखोगे एग्जाम में गलत हो जाएगा। पहले इसको अरेंज करो एक्स और वाई साथ में, तो ये सिक्स एक्स तो है अपनी जगह पे, लेकिन ये माइनस फाइव इक्वल की उस साइड दिया हुआ है, तो माइनस फाइव को पहले करीब लाओ, तो माइनस फाइव जब एक्स के पास आएगा इक्वल के ये साइड आएगा, माइनस फाइव इक्वल के ये साइड आएगा, तो ये हो जाएगा प्लस फाइव वाई, ठीक है, six x plus five y, बीच में आगे क्या होता है इक्वल होता है, और इसके आगे क्या होता है एट होता है, बराबर है। अब ये बराबर हो गया तो six x minus five y is equal to eight हो गया, ये दोनों बराबर हो गए। इसको एक के नीचे एक लिख लो, कैसे लिखेंगे, four x plus three y is equal to four, और दूसरा क्या है six x plus five y is equal to eight. एक के नीचे एक लिख लिया। पहला स्टेप क्या होता है दिमाग में रखो, अब लिखने की जरूरत नहीं साइड में कि क्या करना है। पहला स्टेप दिमाग में डी निकालना है, तो डी कैसे निकालते हैं, डी कैसे निकालते हैं, d will be equal to determinant बना लो, ये एक्स का फोर है, ये एक्स का सिक्स है, ये वाई का थ्री है, ये वाई का फोर फाइव है, ठीक है। सॉल्व कर लेते हैं इसको, हमारा डी का वैल्यू आ जाएगा फोर मल्टीप्लाई बाय फाइव, बीच में minus three multiply by six, correct है। तो डी का वैल्यू आ जाएगा फोर फाइव ट्वेंटी माइनस थ्री सिक्स एटीन, तो ट्वेंटी माइनस एटीन डी का वैल्यू मिल गया हमें दो। डी का वैल्यू कितना आ गया, टू आ गया, है कि नहीं, सिंपल है कि नहीं। मुझे एक बात बताओ यार, देखो मैं ज्यादा कुछ कलरफुल मार्कर भी यूज नहीं कर रहा हूं, बहुत सिंपल रख रहा हूं ताकि आप लोगों को बहुत सिंपल तरीके से समझ में आ जाए, ठीक है। एक एक सेकंड हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, <laughs> है कि नहीं। तो d is equal to two आ गया। चलो अब इसको हम लोग आगे बढ़-, बढ़ाते हैं। डी निकल गया, अब दिमाग में करो, डी निकल गया भाई, डी निकल गया, अगला स्टेप क्या था दिमाग में होना चाहिए। डी के बाद आता है डी एक्स, ठीक है। तो डी एक्स निकालो, ये डी एक्स नाम सुना सुना लग रहा है डब्ल्यू डब्ल्यू ई में, <laughs> ठीक है ना, चलो कोई बात नहीं। D x is equal to, पहले ब्रैकेट बनाओ, मतलब डिटर्मिनेंट का बॉक्स बनाओ। क्या करना है, डी एक्स निकालना है, तो एक्स के जगह पे हम लोग हाथ रखेंगे, और एक्स के जगह पे हाथ रख रहा हूं मतलब उसके जगह पे कुछ तो लिखना पड़ेगा ना, तो हम लिखेंगे ये फोर और एट, यहाँ पे आ जाएगा फोर, यहाँ पे आ जाएगा एट। तो एक्स के जगह पे हाथ रखा था लेकिन वाई तो वैसे ही था ना, तो थ्री और फाइव आ जाएगा वाई के जगह पे थ्री और फाइव। इसको सॉल्व कर लेते हैं, तो d x will be equal to four multiply by five, बीच में minus three multiply by eight, ठीक है। तो डी एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा, d x will be equal to four five होता है ट्वेंटी माइनस थ्री एट ट्वेंटी फोर होता है, ट्वेंटी माइनस ट्वेंटी फोर कितना होता है, तो डी एक्स का वैल्यू हमें मिल जाएगा minus twenty minus twenty four कितना होता है बताओ, माइनस फोर, ठीक है। डी एक्स का वैल्यू मिल गया माइनस फोर, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप क्या निकालना होता है, डी वाई निकालना होता है, तो इसका भी एक बॉक्स बना दो इस प्रकार से, ठीक है, बॉक्स बना दिया। डी वाई क्या करेंगे, वाई के जगह पे रखेंगे हाथ, वाई के जगह पे हाथ रखा, एक्स का वैल्यू क्या है फोर और सिक्स है, यहाँ पे लिख दो एक्स के जगह पे फोर और सिक्स। वाई के जगह पे हाथ रखा था लेकिन वाई नहीं लिख सकते तो उसके बाजू वाला लिख सकते हैं, मतलब इक्वल के ये साइड वाला नंबर, तो ये क्या है फोर और एट, तो यहाँ पे आ जाएगा फोर, यहाँ पे आ जाएगा एट। इसको सॉल्व कर लेते हैं, यहाँ पे करूँ सॉल्व, ठीक है। तो d y will be equal to क्या हो जाएगा, four multiply by eight minus four multiply by six, तो four multiply by eight minus four multiply by six, यही है ना क्रॉस मल्टीप्लाई, फोर एट से मल्टीप्लाई होएगा, बीच में माइनस, फिर फोर सिक्स से मल्टीप्लाई हो जाएगा। लिख दिया, इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो d y will be equal to four eight होता है थर्टी टू माइनस फोर सिक्स होता है ट्वेंटी फोर, तो therefore d y will be equal to बत्तीस में से चौबीस माइनस करो यार, कितना बचा, छह प्लस दो आठ, ठीक है, तो कितना आ जाएगा d y is equal to eight, ठीक है, डी ए d y is equal to eight, समझ में आ गया, क्लियर है, आगे बढ़ जाएं। अब हमें क्या निकालना होता है, डी डी निकल गया, डी एक्स निकल गया, डी वाई निकल गया, हमें निकालना होता है एक्स का वैल्यू और वाई का वैल्यू। तो x will be equal to d x by d, d x कितना है हमारे पास, कितना आया था, डी एक्स आ गया, डी एक्स आया चार, माइनस चार, तो माइनस फोर और डी का वैल्यू टू है, ठीक है ना, डी का वैल्यू टू है, तो minus four by two is equal to minus two, तो एक्स का वैल्यू यहाँ से मिल गया हमें, x will be equal to minus two, ठीक है, आ गया। वाई का भी निकाल लो, y is equal to d y by d, ठीक है, डी वाई का कितना निकाला आठ, डी का वैल्यू टू है, तो ये आ गया फोर, ठीक है, तो therefore y will be equal to four. इतना सिंपल है, है कि नहीं दोस्तों? मतलब मुझे ऐसा नहीं लगता दोस्तों कि क्रैमर्स रूल से कोई इजी मेथड हो सकता है टू कैलकुलेट और to find out the value of x and y, ठीक है ना, ये बहुत सिंपल होता है दोस्तों, बस आपको थोड़ा समझना पड़ेगा और स्टेप्स आपके दिमाग में याद रखने पड़ेंगे और कुछ नहीं। समझ में आ गया, क्लियर है? तो उम्मीद करता हूँ कि ये चीज आपको बहुत ही ईजी तरीके से, अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब हम जाते हैं सीधा नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, तीसरा क्वेश्चन होमवर्क, चौथा क्वेश्चन होमवर्क। ये मैं क्यों लिखा हूँ, क्योंकि मैंने देखा है और तीसरा चौथा क्वेश्चन बहुत सिंपल है, उसमें कोई भी चेंजेस नहीं है, बस आपको इसको सॉल्व करना है उठा के। तो ये आप लोग के लिए एक मैं टास्क दे रहा हूँ, तो जरूर से इसको सॉल्व कर लेना और मुझे कमेंट करना दोस्तों, क्योंकि यार मैं आप लोग के भरोसे छोड़ रहा हूँ इसको, क्योंकि ये बहुत सिंपल है और मैं चाहता हूँ कि थोड़ा सा आप सेल्फ प्रैक्टिस करो, क्योंकि यार देखो जितने भी हार्ड वाली चीज़ें मैं करा रहा हूँ, ईजी वाले आपको इसलिए छोड़ रहा हूँ ताकि आप लोग उतना तो प्रैक्टिस करोगे। क्योंकि देखो क्या होता है ना कि हम ऐसा सोचते हैं कि हमें हर चीज़ सॉल्व करवा के मिलनी चाहिए, हम ऐसे ही सोचते हैं, मैं भी ऐसे ही सोचता था, लेकिन इसके पीछे मैं एक ना मेरा एक स्वार्थ है। क्या स्वार्थ है आप सोचो, कराने के लिए मुझे क्या है, मैं दस मिनट और पढ़ाऊंगा आपको और कुछ नहीं, दस मिनट और लंबा लेक्चर बनेगा। लेक्चर बनाना, लंबा बनाना, it is not my priority first of all. और दूसरा चीज ये है कि आप लोगों को अगर मैं हर चीज प्रोवाइड कर दूंगा, जिसको बोलते हैं ना स्पून फीडिंग, अगर हर बच्चा अपने माँ बाप के भरोसे रहेगा और माँ बाप उसको जिंदगी भर बैठ के खिलाते रहेंगे तो वो बच्चा कभी भी काबिल नहीं होगा। वो सोचेगा मेरे पापा है मुझे खिलाने वाले हैं, मैं क्यों काम करूं, मैं क्यों पढ़ूं। तो इसीलिए दोस्तों देखो, ये बात को गलत तरीके से मत लेना, गलत मीनिंग मत लेना। देखो आप जानते हो मेरे बारे में, ठीक है, दो साल से बहुत हम्बल तरीके से पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मेरा जो इंटेंशन है कहने का वो सिर्फ ये है कि एक से दो एग्जाम्पल, दो से तीन एग्जाम्पल अगर मैं छोड़ देता हूँ, होमवर्क दे देता हूँ, इसका मतलब ये है दोस्तों कि मैं आप लोग को इसको चाहता हूँ कि आप लोग खुद से ये वीडियो खत्म होने के बाद उसको सॉल्व करो। जब आप सॉल्व करोगे और जब आंसर आप तेरा निकलेगा, सॉल्व करके आंसर जब निकलेगा और आंसर करेक्ट होगा ना, तो जो खुशी आपके चेहरे पे होगी ना वो बयान नहीं हो सकती दोस्तों, क्योंकि आपको ऐसा लगेगा और आपको समझ में आ जाएगा कि yes I can also solve. सिर्फ वीडियो देखना और उसको प्रैक्टिस नहीं करना, it is not a solution. Video देखो और उसको थोड़ा सॉल्व भी करो, तब देखो आपके अंदर कितना कॉन्फिडेंस आएगा और आपको यकीन हो जाएगा कि एग्जाम्स में भी अगर ऐसे क्वेश्चंस पूछ लेंगे तो आप बिंदास उसको सॉल्व करके दिखा सकते हो। और यही मैं आप लोग को बनाना चाहता हूं, एक काबिल इंसान बनाना चाहता हूं दोस्तों, और जरूर से आप बनोगे, इतना मेरा दावा है आप लोग को, बस ध्यान देना हर चीज के ऊपर, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। ये देखो ये अलग क्वेश्चन था, ये एम वाले हैं, लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, एक्स एंड वाई नहीं है एम है, इसके लिए मैं इसको करा रहा हूँ, कोई परेशानी नहीं है, सेम ही होता है, ध्यान लगा के देखो। सबसे पहले देखो बराबर है कि नहीं, अरेंज है कि नहीं। फोर एम है, सिक्स एम है, इक्वल टू नंबर है, थ्री एम है, टू एन है, इक्वल टू नंबर है, बराबर है, कोई चिंता की बात नहीं है, एक के नीचे एक लिख लो। Four M six N is equal to fifty four पहला, उसके नीचे दूसरा वाला Three m plus two n is equal to twenty eight. कुछ फर्क नहीं है, वहां पे एक्स एंड वाई था, यहाँ पे एम एन एन है, बस आंसर हमारा एम और एन का निकलेगा। जहां पे एक्स एंड वाई निकलता था यहाँ पे एम एन और एन निकलेगा, कुछ नहीं। आपको सबसे पहला स्टेप क्या है, डी निकालना है, डी का डिटर्मिनेंट बनाओ, ठीक है। इधर फोर है, इधर थ्री है, तो फोर थ्री, इधर सिक्स है, इधर टू है, सिक्स और टू, सॉल्व कर लो तो डी का वैल्यू क्या मिलेगा, four multiply by two minus six multiply by three. Solve कर लेते हैं तो therefore d will be equal to four two ज़ा एट माइनस सिक्स थ्री ज़ा एटीन, एटीन माइनस एट कितना होता है, d will be equal to minus ten. D का वैल्यू मिल गया माइनस टेन, समझ में आ गया कि नहीं, डी का वैल्यू माइनस टेन मिल गया। अब नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, क्या निकालना है, डी एक्स निकालना है। तो डी एक्स कैसे निकालते हैं हम लोग, देखो ध्यान से, d x will be equal to determinant बनाया और एक्स के जगह पे, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूज आप लोग हो जाओगे और इसीलिए मैंने ये जानबूझ के लिखा हुआ है। यहाँ पे हमारे पास डी एक्स नहीं होगा, क्यों, क्योंकि इसके पास एक्स नहीं है, इसके पास एम और एन है। तो यहाँ पे एक्चुअल में जो हम निकालेंगे वो क्या निकालेंगे दोस्तों, मैं आपको बता दूं, सॉरी, हम एक्चुअली क्या निकालने वाले हैं, हम निकालने वाले हैं डी एम, क्योंकि पहला क्या है, एम है, तो हम एक्चुअल में निकालने वाले हैं डी एम, डी एक्स नहीं, डी एक्स मतलब डी एम सेम ही है, लेकिन यहाँ पे नाम का फर्क है बस। वहां पे डी एक्स था क्योंकि एक्स और वाई थे कोऑर्डिनेट्स, एक्स और वाई वेरिएबल्स थे, ठीक है, यहाँ पे एम और एन है, दैट इज वाई डी एम। तो डी एम यानी एम की जगह पे हाथ रखो, उसके जगह पे नंबर क्या लिखोगे, ये वाले, दैट इज 54 और 28, तो लिख दो 54 28, ठीक है। इसको हम मिनिमाइज भी कर सकते थे, मतलब छोटा बना सकते थे, लेकिन मैंने जानबूझ के नहीं बनाया ताकि हम लोग का आंसर आ जाए। कोई देखो पहले ही अगर इसको शॉर्ट शॉर्ट कर दोगे, मतलब जो ये चीज दिख रहा है आपको, ये फोर सिक्स फिफ्टी फोर, इसको चाहिए तो हम लोग इधर ही काट सकते थे, छोटा बना सकते थे, लेकिन छोटा नहीं बनाओगे तो भी चल जाएगा, कोई परेशानी आपको नहीं होगी, ठीक है। समझ में आ रहा है? चलो इसको सॉल्व करते हैं, देखते हैं प्रॉपर आता है कि नहीं, विदाउट सिंप्लीफाई करने से हम लोग का आंसर आता है कि नहीं, क्योंकि देखो क्या होता है कि बहुत सारे लोग यहीं पे इसको छोटा कर देंगे, ये टू के टेबल में जाएगा, two m plus three n is equal to twenty eight बन जाएगा, लेकिन हम देखते हैं कि हमारा आंसर करेक्ट आता है कि नहीं, ठीक है। आई डोंट नो, मुझे कमेंट करके आप लोग बताना, ठीक है। चलो आपके सामने एकदम रॉ सॉल्व कर रहा हूँ, मेरे पास ना कोई आंसर है ना कोई बुक है, मैं डायरेक्टली आपके सामने बस क्वेश्चन लिख के लाया हूँ और आपके सामने सॉल्व कर रहा हूँ, ठीक है। मुझे पता नहीं है क्या होने वाला है, लेकिन अगर छोटा मोटा मिस्टेक हो जाता है दोस्तों तो प्लीज मुझे कॉमेंट सेक्शन में बता दिया करो and I will improve next time. या फिर देखो छोटा इंसान हूँ, कोई पूरी मेहनत करता हूँ, टीचिंग करता हूँ, तो थोड़ा मोटा गलती हो सकती है मेरे से भी, ठीक है ना, बट आप लोग का काम है कि अच्छी तरीके से लेना इसको और पॉजिटिवली लेना, ये अच्छी बात होती है एक इंसान की, ठीक है। चलो तो ये फिफ्टी फोर ट्वेंटी एट लिख दिया। अब ये तो एन है ना, तो सिक्स और टू यहाँ पे आ जाएगा, सिक्स और टू, इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो D M will be equal to fifty four, ये टू है, fifty four multiply by two minus six multiply by twenty eight. देखो थोड़ा बड़ा होएगा लेकिन आंसर आएगा, कोशिश करते हैं। फिफ्टी फोर टू ज़ा होता है ना one zero eight minus twenty eight six ज़ा एट सिक्स ज़ा forty eight four carry, six two twelve thirteen fourteen fifteen sixteen, one sixty eight, one sixty eight.
one sixty eight. Answer आएगा हमारा डी एम का, माइनस करो सिक्सटी आएगा, माइनस सिक्सटी, ठीक है। तो डी एम का वैल्यू आ गया माइनस सिक्सटी, ठीक है, आ गया, ओके। अब हम क्या निकालेंगे, वाई निकालेंगे, सॉरी वाई नहीं मतलब डी एन निकालेंगे। डी वाई निकालते थे ना, यहाँ पे हम डी एन निकालेंगे। तो डी एन के लिए अगेन यहाँ पे डिटरमिनेंट डाल दिया, डी एन कहाँ है, मतलब ये वाला एन हटा दिया तो क्या बचेगा, फोर और थ्री इस साइड और यहाँ पे फिफ्टी फोर ट्वेंटी एट, ठीक है। देखो ये आप लोगों को बड़ा बड़ा इसलिए लग रहा है क्योंकि मैंने यहाँ पे इसको मिनिमाइज नहीं किया है। बहुत सारे लोग क्या करेंगे, पहले मिनिमाइज कर देंगे, तो वो भी अच्छी बात है, ठीक है ना। मैंने देखा ही नहीं मिनिमाइज कर सकते, बिल्कुल कर सकते हैं, पहले कर सकते हैं, लेकिन हम देख रहे हैं कि डायरेक्ट लेके भी सॉल्व किया तो क्या हमारा आंसर निकलता है, बस थोड़े बड़े बड़े नंबर तो आएंगे, ठीक है ना। आंसर निकलता है क्या, सेम आंसर निकलता है क्या, सेम आ गया तो मतलब it is well and good, हम बिंदास सॉल्व कर सकते हैं, कोई इसमें टेंशन और परेशानी वाली बात नहीं है। इसको सॉल्व करो, कहाँ पे, यहाँ पे करो, चलो यहीं थोड़ा एक स्टेप यहीं करता हूँ। D N is equal to ये four multiply by twenty eight होगा minus fifty four multiply by three होगा। चलो सॉल्व करते हैं। D N is equal to twenty eight four जा कितना होता है, देखो एट फोर जा होता है thirty two, three carry, four to जा एट, नाइन टेन इलेवन, एक सौ बारह माइनस फिफ्टी फोर थ्री जा कितना होता है, थ्री फोर जा ट्वेल्व, वन कैरी, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, सिक्सटीन, वन सिक्सटी टू। तो हमारा आंसर आएगा D N is equal to minus fifty, ठीक है। डी एन का वैल्यू कितना आया, माइनस फिफ्टी आया। हम निकाल सकते हैं क्या बिंदास, क्या निकालना है हम लोग को, एन, एम का वैल्यू निकालना है और एन का वैल्यू। जैसे हम लोग एक्स और वाई निकालते थे, यहाँ पे क्या निकलेगा, एम और एन निकलेगा, करेक्ट है। तो एम क्या है हमारे पास, देखो ध्यान से, M is equal to D M by D हो जाएगा, डी एक्स बाई डी होता है ना, x is equal to D x upon D होता है, वैसे ये m is equal to D M by D हो जाएगा। तो डी एम कितना है दोस्तों, देखो डी एम, डी एम मैंने निकाला है माइनस सिक्सटी और डी कितना है हमारे पास माइनस टेन, तो minus sixty divide by minus ten is equal to six, तो हमारे पास एम का वैल्यू आ गया सिक्स। क्रॉस चेक कर लेना दोस्तों, क्या हमारा एम का वैल्यू सिक्स आया वो करेक्ट है कि नहीं, हो सकता है गलत हो जाए, लेकिन देखो मैं इतना कॉन्फिडेंट हूं कि आंसर सही होगा क्योंकि हमने डायरेक्ट लेके सॉल्व किया है, और अगर पहले इसको कट करके सॉल्व करते तो भी आंसर सेम आता, ठीक है। प्लीज मुझे इन्फॉर्म कर देना। ओके, अब देखो एन और सेम ही आएगा, I am ninety nine percent sure कि वो सेम ही आएगा, ठीक है। D N by D, D N कितना चेक करो, डी एन कहां गया, हाँ डी एन माइनस पचास है, minus fifty divide by D कितना है, माइनस टेन, माइनस टेन है ना डी, तो minus fifty by ten is equal to five, मतलब हमारे पास एन का वैल्यू आ गया फाइव। समझ में आ गया? मतलब इन शॉर्ट हम लोग क्या बोल सकते हैं कि एम का वैल्यू मुझे मिल गया सिक्स और एन का वैल्यू मिल गया फाइव, ठीक है। Six and five is your answer. Clear है, है कि नहीं? सिंपल, देखो कुछ प्रॉब्लम नहीं था, प्रॉब्लम ये था कि अगर कोई ऐसे नंबर आते हैं जिसमें वो कैंसिल आउट हो सकता है, देखो ये मिनिमाइज कर सकता था मैं इसको, ये फोर एम इसको मैं टू एम बना सकता था, सिक्स एन इसको थ्री एन बना सकता था, फिफ्टी फोर को ट्वेंटी एट बना सकता था, मतलब ये पूरे को डिवाइड बाय टू कर दूंगा तो ये two M plus three N is equal to twenty eight बन जाएगा, ठीक है। ऐसा कर सकता था, लेकिन मैंने इसलिए नहीं किया क्योंकि मैंने ध्यान नहीं दिया, लेकिन ध्यान नहीं दिया तो भी हमारा आंसर करेक्ट आएगा। क्यों? क्योंकि इस प्रकार का जो चीजें हैं वो आपको प्रॉपर आंसर दिलाएगी, क्योंकि हमने इसमें कोई गड़बड़ नहीं किया, हमने डायरेक्ट सॉल्व किया है। और चाहे आप मिनिमाइज करो चाहे डायरेक्ट करो, आंसर तो सेम ही आता है और स्टेप्स का भी सेम ही मार्क्स मिलेंगे आपको, आधा मार्क्स भी कट नहीं होगा आप इस प्रकार सॉल्व करोगे तो। क्लियर है, समझ में आ गया दोस्तों? चलो आगे बढ़ जाते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, और हमारा आखिरी क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स भी बहुत इजी वाला है, तो इसके लिए हमने इसको होमवर्क देके रखा है, तो जरूर से इसको सॉल्व करो एंड आंसर कमेंट करके बताना दोस्तों। आप लोग से बहुत उम्मीदें हैं मुझे और उम्मीद करता हूं कि हमारे उम्मीदों पे आप खरे उतरोगे। हर चीज हमने ऑलरेडी व्हाइट बोर्ड वाले वीडियो पे भी सॉल्व करवाया हो, यहाँ पे भी हम सॉल्व करवा रहे हैं, उससे ज्यादा ही सॉल्व करवा रहे हैं। तो उम्मीद करता हूं कि हमारे वीडियोस आपको बहुत ज्यादा हेल्प करेंगे और बहुत ज्यादा कंसेप्चुअल नॉलेज को क्लियर करने में हेल्प करेंगे। और डेफिनेटली थोड़ा सा आपका सेल्फ स्टडी दोस्तों, थोड़ा सा नाइनटी नाइनटी फाइव परसेंट दूर नहीं है दोस्तों, ये मेरा वादा है आपसे, ठीक है। चलो फिर इसी के साथ आज का वीडियो समाप्त करता हूं। Thank you so much for watching this video. आज के लिए इतना ही। जल्दी आपके सामने और भी बहुत सारे लेक्चर्स आएंगे कंटिन्यूअसली और अलग-अलग सब्जेक्ट्स के आएंगे। साइंस के तो आपको मिल ही रहे होंगे टेंथ स्टैंडर्ड के, इलेवंथ साइंस, इलेवंथ कॉमर्स और ट्वेल्थ साइंस के वीडियोस आने स्टार्ट हो गए हैं। अपने दोस्तों को इन्फॉर्म कर देना कि हमारे JR Tutorials पे हर सब्जेक्ट के, हर स्टैंडर्ड के वीडियोस प्रेजेंट है और बाकी छोटे स्टैंडर्ड छठवीं, सातवीं, आठवीं, नौवीं हर टाइप के वीडियोस प्रेजेंट है हमारे चैनल पे। बस जाओ सर्च तो करो एक बार, हमारे चैनल पे मिल जाएंगे। अच्छी तरीके से पढ़ाई करते रहो, कंसेप्चुअल नॉलेज क्लियर करते रहो और मार्क्स को लेकर आते रहो, ठीक है। चलो आज के लिए इतना ही। वीडियो कैसा लगा कमेंट करना, वीडियो पसंद आया अच्छा लगा दोस्तों तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर कर देना। और अगर फर्स्ट टाइम आया हो चैनल पर, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बाजू में एक बेल आइकन होता है उसको प्रेस कर देना ताकि फ्यूचर में हम कभी भी वीडियोस लेकर आएंगे तो आप लोग को नोटिफिकेशंस मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.